पीडित परिवार अपने उपर हुए कातलाना हमले की कहानी सुनाने के लिए बचते बचाते पहुचा पुलिस कप्तान के दर्बार ये वाक्या है सीतापुर जनपत के थाना छेत महोली के चिताईला गाओं का जहां गाओ की प्रीती सुकला का पड़ोसी सिवकुमार से नाली को लेकर बिवाद चल रहा है जिसे लेकर बिपक्षी गणों ने लाठी डंडो से लाइस होकर जबरन नाली तोडने का काम सुरू कर दिया प्रीती सुकला दारा रोकने पर बिपक्षी गणों ने प्रीती सुकला के ऊपर राट से हमला बोल कर घायल कर दिया और परिवार के अन्य लोगों को भी चोट पहुंचाई और चोटलों को थाना न जाने का फर्मान जारी कर रास्ता रोकने के लिए गाड़ा बंदी भी कर दी हाला कि चोटिल परीती शुकला किसी तरह से बचते-बचाते थाना न जाकर अपने परिवार के चोटिलों के साथ पुलिस कप्तान से मिलने पहुँची चोटिल परीती शुकला का कहना है कि कि यह बताइए कि आप लोग कहां से आई हैं और क्या है पूरा मामला सरम चित हालात है थाना महोड़ी है हमारी नाली पंदरा दिन पहले फैसला पुलिस जाए कराई आई जाए जाए नाली बनी गई रहा है चुप जाए अदमिया कल दरोगा जी गए तो कहीं नाली बनी गई तोड़ो लोग पैसा ओजा दिन थाने में है तो दरोगा जी ते कहना आप तोड़ी देऊ नाली हम नाही तोड़ी वो अगर सरकार तोड़वाइ दे तो तोड़ी देऊ उसके बाद में दरोगा जी इन ते कहीं कि अभे नाइमन्ती हो बाद रोवत यही हो रात दावत अधिया गाओं उन्हों खाईन पीन खो अव सुबह हमारे घर के अधिमी सब कोई घास चलोगो कोई कहीं चलोगो तब तक प्रधान आई गे नंदूई जनी सिर्फ वाँ पर रहां देऊ रानी जठानी तब वही कहीं कि नाली तुम लोग तुड़वाई देऊ हम अपने प कितने लोग थे वो लोग कम से कम तीस लोग रहें अच्या हाँ अब फिर वह लोग सब लोग आए कि पहले हमका तमंचा हम इंसे आब बताई रहां तब तक हमला हुई गो नाम नेरे समका गां कि रहा है पर तमंचा इसे दिखाई अब फिर लगाई लिए लिए कपड़ा न सब्सक्राइब करें तो जानते मार देबो अधरोगा जी कल समने कही रहे रहे हैं तो हम थाने नागें इधर से कमला पर हुई के अपनी जान बचाई यह लड़का अभी तक बंद रहो इस समय कहां जा रहे थी इस समय तो हम एस पी आफिस को लिखवा कि अप्लिकेशन अप्लिकेशन लाउ seguinte